असलाम वालेखुम आज हम सीखेंगे वाटर आनिमल आज हम सीखेंगे वाटर आनिमल जैसे टर्टल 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 और इसके उपर है बेबी टर्टल टर्टल ने अपने उपर बेबी टर्टल बिठाया हुए और इसका एक और बेबी टर्टल है वाव ये तो बहुत प्यारा प्यारा टर्टल है अब हम आपको दिखाएंगे स्टार फिश वाव ये है स्टार फिश ये मुहम्मद आहमद की स्टार फिश है क्या है Starfish अब हम आपको दिखाएंगे Duck ये एक Giant Duck है मुहम्मद अहम्मद की और इसकी Baby Duck भी आपको दिखाएंगे ये है मुहम्मद अहम्मद की Baby Duck ये है इस Duck का Baby ड़क के Baby को हम इसकी Mama के पास बिठाएंगे ये डग अपनी मामा के पास और इस से छोटी भी एक हमारे पास डग है जो बैठेगी अपनी मामा के पास ये देखो ये बहुत क्यूट सी डग है बहुत प्यारी सी है और ये है ताज वाली डग ये इसके साथ अब हम इन से भी छोटी इनकी सिस्टर इनके ब्रादर दिखाएंगे ये देखो ये एक और डख है येलो इसने लिपस्टिक लगाई हुई है एक और चोटी डख ये पूरी डख फैमिली है हमारे पास रखें वेरी गूड ये हमारे पास आ गई है वाव ये तो कलर फूल डख है पिंक पिंक वाव ये तो सबसे अलग डख है ये डख फैमिली है और ये देखो ये हम अलबा से कोड बहुत च्छोटा सब्ड डख है ये डख बैट गी अपनी मामा के ऊपर ह्ण। बाकी डख भी एपनी मामा के उपर बैठना चाहे वाइट चैस की है और यह अब्दुलहादी फिश को वाश कर रहा है हमारे पास है ओरंड फिश चो पांदि में तेह रही है यह अब्दुलहादी के फिश है यह वाइट फिश है जो अब्दुल्हादी के पास है अब्दुल्हादी से क्या कर रहे हो आप यह तो पानी के अंदर ही होती है यह तो वाच हो जाती है चले ठीक है आपके पास और को वाओ यह तो मुझे शार्क लग रही है हम यह वाइट फिश है और यह इसके अंदर शार्क वाओ इसके तो बहुत बड़े बड़े दानत है यह आपको खा रही हम बहुत तीस दानत है और यह इनके पास है बेबी फिश यह तो बहुत क्यूट सी है और यह वाइट फिश है यह रेखें यह वाइट फिश है यह सी हॉर्स सी हॉर्स सी हॉर्स ये भी वाटर एनिमल है यहां पर है हमारे पास एक येलो फिश और ये भी वाटर एनिमल है ये तो हमारे पास एक बहुत बड़ी फिश है देखें ये येलो कलर में है और ये बड़ी फिश है हमारे पास यह शार्क है और यह हो गई हमारी माट रनीमल टर्डल स्टार फिश डक लिन्ड और डक फैमली और फिर हमारे पास एक अदर शार्क फिर हमारे पास वाईट फिश और हमारे पास सीहॉर्स और येलो फिश तो ये थे हमारे वाटर एनिमन देखते रहिए हमारा चैनल अल्ला हाफिस